GATE score कैसे डिसाइड होता है, कट ऑफ मार्क्स कैसे डिसाइड होते हैं, क्या रैंक वन के हमेशा थाउजेंड स्कोर ही बनता है या उससे कम भी बन सकता है और कैसे, एंड इस बारी लोगों के स्कोर कम क्यों आया है as compare to last year, ये सारी चीज़ों के बारे में मैं इस वीडियो में बात करूँगा। तो मैं इस वीडियो में जो डेटा का यूज़ कर रहा हूँ, मैकेनिकल के 2023 के rank versus marks versus score का जो डेटा है उसका यूज़ कर रहा हूँ। तो पहले बात करते हैं कि कट ऑफ मार्क्स कैसे डिसाइड होते हैं। तो कट ऑफ मार्क्स 25 या फिर म्यू प्लस सिग्मा, मतलब standard mean of that paper and standard deviation का समेशन, इन दोनों में से जो ज़्यादा है वो आपका कट ऑफ मार्क्स रहेगा फॉर जनरल कैटेगरी, राइट। तो जनरल कैटेगरी का ये जो कट ऑफ है, जैसे फॉर एग्जांपल इस बारी मैकेनिकल में रहा 28.4 जनरल कैटेगरी का कट ऑफ, तो उसका मतलब ये है mu plus sigma of mechanical paper is 28.4। अब बात करते हैं कि GATE score कैसे डिसाइड होता है। तो यहाँ पे फॉर्मूला दी गई है आईआईटी के द्वारा, तो काफ़ी लोगों को ये समझ में नहीं आती है क्या चीज़ है, तो एकदम आसान भाषा में मैं समझाऊँ उसे। तो जो कट ऑफ मार्क्स अब पहले डिसाइड हो गया कि 28.4 है, तो जिस पर्सन का कट ऑफ मार्क्स जितना मार्क्स बनेगा उसको 350 स्कोर असाइन कर दिया जाएगा। एंड नाउ जो टॉप 0.1% लोग हैं वो पेपर के, जितनों जितने लोगों ने अपीयर किया है वो पेपर, उसके टॉप 0.1% या फिर टॉप 10, उसमें से जो ज़्यादा रहते हैं। तो मैकेनिकल में फॉर एग्जांपल इस बार 64,000 अप्रॉक्स लोगों ने अपीयर किया है, तो टॉप 0.1% यानी 64 लोग। तो 64 लोगों के जो मार्क्स है वो मार्क्स के मीन मार्क्स मतलब एवरेज करके जो बन बनेंगे उतने अगर किसी के मार्क्स होंगे तो उसको 900 स्कोर असाइन कर दिया जाएगा। तो फॉर एग्जांपल इस बारी 76.67 जो मार्क्स है वो टॉप 64 लोगों के एवरेज मार्क्स होंगे, तो उस पर्सन को 900 स्कोर असाइन किया गया है। यहाँ पे आ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। अब उस उससे ज़्यादा जिसके मार्क्स होंगे उसके 900 प्लस स्कोर बनेंगे और उससे कम जिसके मार्क्स होंगे उसको 900 से कम स्कोर बनेगा। और अब ऐसा है कि दो लोगों को असाइन कर दिया गया कि जिसका कट ऑफ है, कट ऑफ जितना मार्क्स है उसका 350 एंड जिसका 0.1% के एवरेज जितना है उसको 900, और उस दोनों के बीच में फिर लीनियर लाइन ड्रॉ कर दी जाएगी, मतलब लीनियर इंटरपोलेशन। क्योंकि आप देखिए यहाँ पे यहाँ पे बोला गया है कि GATE score जो आपके मार्क्स से लीनियरली प्रोपोर्शनल है, GATE score का नंबर ऑफ कैंडिडेट से कोई लेना देना नहीं है, GATE score का रैंक से कोई लेना देना नहीं है, GATE score का केवल और केवल आपके मार्क्स से लीनियरली रिलेशन है। तो आपके जितने मार्क्स ज़्यादा बन होंगे उतना GATE score आपका ज़्यादा बनेगा। अब ये जो बाकी सारी चीज़ें हैं, जो M T and M Q, जो एम टी है मतलब जो total top point one percent की एवरेज एंड एम क्यू है वो उसका कट ऑफ़ वो दोनों नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स पे समहाउ रिलेट करते हैं but directly GATE score number of candidates पे रिलाई नहीं करता है। तो ये एक काफ़ी बड़ा मिसकंसेप्शन लोगों के मन में रहता है। तो अब ऐसा रहता, अब बात करते हैं कि क्या टॉपर के हमेशा थाउज़ेंड स्कोर ही बनेंगे या उससे भी कम बन सकता है। तो मैंने जैसे बताया कि इन दोनों के बीच में लीनियर लाइन ड्रॉ कर दी आपने। तो अब ये जो लाइन है, ये नीचे भी जाएगी, ऊपर भी जाएगी। तो नीचे ऐसा है कि जो कट ऑफ़ मार्क्स अपन ने जनरल कैटेगरी का डिसाइड किया 28.4 अगर किसी का उससे कम मार्क्स बन रहा है तो उसके GATE score 350 से कम बनेंगे, बट वो पर्सन केवल कैटेगरी में ही कट ऑफ़ क्लियर कर पाएगा। अगर वो किसी कैटेगरी से बिलोंग करता है तो उसका कट ऑफ़ क्लियर होगा, वरना जनरल कैटेगरी होगा तो उसका कट ऑफ़ क्लियर नहीं होगा, राइट। एंड नाउ अगर 76.67 से जिसका ज़्यादा है उसका 900 प्लस स्कोर बनेगा। अब ये लाइन यहाँ पे टच कर रही है थाउज़ेंड स्कोर को सबसे पहले टच कर रही है एट मार्क्स ऑफ़ 85.67, ठीक है। 85.67 जिसके मार्क्स हैं, यहाँ पे इसको अगर आप नीचे कर लो तो ये 85.67 मार्क्स बनेगा, ठीक है। अब इससे ज़्यादा जिसके भी मार्क्स है यहाँ पे ऑलरेडी थाउज़ेंड को टच कर गया है, तो अब ये लाइन वैसे तो जाती है ऊपर थाउज़ेंड के plus, but maximum limit thousand है तो उसको थाउज़ेंड स्कोर असाइन कर दिया जाएगा और उसके नीचे जिसका स्कोर है उस हिसाब से उसको उतना स्कोर मिलेगा। अब ऐसा हो सकता है कि ये जो लाइन यहाँ पे टच कर रही है वो 85.67 रैंक वन का जो मार्क्स है वो उससे कम भी हो सकता है, राइट। तो अगर रैंक वन का जो मार्क्स है फॉर एग्जांपल यहाँ कहीं पे है 80 मार्क्स बन रहा है रैंक वन पे, तो उसका स्कोर जो रहेगा वो अराउंड अराउंड 940 के आसपास रहेगा, ठीक है, उसका थाउजेंड स्कोर नहीं जाएगा। तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि रैंक वन का थाउजेंड स्कोर काफ़ी पेपर में नहीं बनता है और काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि एक से ज़्यादा लोगों के थाउजेंड स्कोर बन जाते हैं, जैसे इस बार मैकेनिकल में छः लोगों के थाउजेंड स्कोर बने हैं, राइट। अब बात करते हैं कि इस बारी जो कट ऑफ, मतलब इस बारी जो लोगों का स्कोर बना है वो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कम क्यों बना है। तो जो लोग कम कमेंट करते हैं कि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स इस बारी कम हो गए, स्पेशली मैकेनिकल ब्रांच में काफ़ी ज़्यादा कम हो गए, तो उसके कारण GATE score ड्रॉप हुआ है, जो कि परफेक्टली ट्रू नहीं है, क्योंकि ऐसा है कि GATE score का नंबर ऑफ़ मतलब आप यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर आपका 70 मार्क्स होता तो 70 मार्क्स पे अगर नंबर ऑफ़ कैंडिडेट 2 लाख होते तो 70 मार्क्स पे आपका रैंक बनता बहुत पीछे, तो 200-300 रैंक पे भी 70 मार्क्स पे यहाँ पे जो स्कोर बन रहा है समथिंग 820 के आसपास, तो उतना स्कोर बन जाता। बट मतलब नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स एक टाइम पे अगर इतने ज़्यादा थे कंपटीशन इतनी ज़्यादा थी कि कितने भी टफ पेपर हो सेवेंटी मार्क्स पे थाउज़ेंड से भी कम स्कोर बनता थाउज़ेंड सॉरी थाउज़ेंड से भी कम रैंक बनता था। बट इवन दो अगर इसमें for example number of candidates इतने ज़्यादा होते कि इसके बीच में बहुत सारे लोग होते, उससे फ़र्क नहीं, उससे स्कोर से उसको स्कोर से फ़र्क नहीं पड़ता है। बट आपका रैंक ज़रूर ड्रॉप हो जाता बट आपका स्कोर जो है सेवेंटी मार्क्स पे इस बारी उतना ही रहता। तो मेन रीज़न ये है कि इस बारी कंपटीशन कम हो गई है काफ़ी ज़्यादा। तो सेवेंटी मार्क्स पे आपका जो रैंक दो तीन साल पहले बनता था, उससे काफ़ी अच्छा बन गया होगा इस बारी और काफ़ी लोगों ने ये चीज़ ऑब्जर्व भी की है कि मैकेनिकल का पेपर इस बारी काफ़ी ईजी था। पर्सनली मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ईजी पेपर पे 85 मार्क्स पे मेरा सिंगल डिजिट रैंक बन सकता है। बट स्टिल कि भाई कंपटीशन कम हो गई है नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स जो कॉम्पीट कर रहा है, वो दो लाख से कम हो के सिक्सटी से सिक्सटी फोर थाउज़ेंड में आ गए। तो इन बिटवीन जो लोग हुए, वो चले गए हैं। तो उससे रैंक अच्छा बन रहा है बट स्कोर नहीं बन रहा है। बट जबकि आपका स्कोर उतना ही बनता जितना पहले बनना चाहिए था। और स्कोर का जो पर्पस रहता है, वो क्या रहता है कि स्कोर क्या डिसाइड करता है कि भाई जो टॉप वन परसेंट है, वो तो पेपर जैसा है, वो टॉप वन परसेंट ही डिसाइड करते हैं कि भाई पेपर टफ है या नहीं है। अगर टॉप वन परसेंट का एवरेज अगर डाउन जाएगा तो उसका मतलब है कि पेपर टफ है। एवरेज टॉप वन परसेंट का एवरेज अप है तो उसका मतलब है पेपर ईजी है। तो top one percent deciding factor है कि पेपर टफ है या इजी है, उस हिसाब से वो आपको स्कोर देना चाहेंगे। तो तो टॉप वन परसेंट तो हमेशा कंपटीशन कितनी भी कम हो या ज़्यादा हो, वो तो ला ही देंगे अपने जो मार्क्स है। बट उसके कंपैरिजन में आपके मार्क्स बहुत कम आ रहा है। जैसे टॉप वन परसेंट का एवरेज मैंने बताया कि सेवेंटी सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन है, उसके कंपैरिजन में आपके मार्क्स बन रहे फॉर एग्जांपल फिफ्टी फाइव ठीक है? तो फिफ्टी फाइव पे सीधा आपका स्कोर नाइन हंड्रेड से ड्रॉप होके सिक्स फिफ्टी के अराउंड बन जाएगा। बट फिफ्टी फाइव पे इस बारी क्योंकि इन दोनों के बीच में नंबर ऑफ़ कॉम्पिटिटर्स बहुत कम हो गए तो इस बारी 55 पे आपका रैंक 600 के अराउंड बनेगा। देख ले, देख लेते हैं कितना बनता है। इसमें यहाँ पे नहीं कवर किया गया बट 600 के आसपास इस बारी मैकेनिकल में 55 पे रैंक बन रहा है। तो आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि क्यों इस बारे स्कोर कम बना है। एंड सेकंड एक चीज़ यह है कि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स कम हो गए हैं। इसके कारण क्या हो रहा है कि ये जो टॉप वन परसेंट का नंबर है कि जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर टू लाख लोगों ने अपेयर किया होता तो टॉप वन परसेंट लोग दो सौ लोग होते तो दो सौ लोग का जो एवरेज है 200 लोग का एवरेज काफ़ी डाउन होता है एज कंपेयर टू जो 64 लोगों का एवरेज है, क्योंकि टॉप 64 का एवरेज काफ़ी ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू टॉप 200 का एवरेज। तो लेट्स से अगर टॉप 200 का एवरेज यहाँ पे 70 हो जाता तो 70 मार्क्स पे आपका 900 स्कोर बन जाता, जबकि यहाँ पे sixty, sixty, seventy six point sixty seven पे 900 स्कोर बन रहा है। तो ये एक ऑल्सो डिसाइडिंग फैक्टर है कि इनडायरेक्ट फैक्टर है कि नंबर, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो कम हो, हुए हैं उसके कारण आपके GATE score डिक्रीज हुआ है।